कितना है दूध?
दो लीटर।
चलो इसको पहले बॉईल कर लो, उसके बाद जब बॉईल हो जाएगा ना तो फिर ही चाय बनानी है।
ठीक है।
बैंगन तीन पाव लिए हैं ना?
हाँ जी, तीन
अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Tarab Khan vlogs. I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज बहुत दिनों के बाद मैंने बैंगन मंगवाए हैं। मुझे आलू बैंगन बहुत अच्छे लगते हैं। आज मैं बनाऊँगी आलू बैंगन। अभी बस साढ़े नौ का टाइम है, मैं सोकर उठी थी तो आज चाय के लिए फ़्रेश मिल्क नहीं था और मुझे ना चाय हमेशा फ़्रेश मिल्क की अच्छी लगती है। बारिश आज लाहौर में बहुत ज़्यादा हुई थी, नौ साढ़े नौ बजे के करीब ना जो दूध वाला है वो दूध देने आ जाता है, लेकिन आज क्योंकि बारिश थी तो वो अभी तक आया नहीं था। खैर फिर हमारे घर के साथ ही एक मिल्क शॉप है, वहाँ से मैंने दूध ऑर्डर करवा लिया था। तो बस अभी सबसे पहले मैं इस दूध को बॉईल करूँगी, उसके बाद अपने लिए चाय बनाऊँगी। और आज किंज़ा भी हमारे घर आई हुई है, बल्कि पिछले तीन चार दिन से किंज़ा आई हुई है। मुकद्दस की बेटी है, मुकद्दस काम तो छोड़ गई थी लेकिन आती रहती है, वीक में एक बार ज़रूर चक्कर लगाती है। तो इस बार तो वो अपनी बेटी को भी छोड़ गई थी, तीन चार दिन से वो यहीं है और बड़े मज़े में रह रही है। बल्कि मैं उसको पूछती हूँ कि अम्मी के पास जाना है तो कहती है नहीं मैंने वहाँ नहीं जाना, मैंने इसी घर में रहना है। दो हफ्तों की शदीद तरीन गर्मी के बाद अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने अपनी रहमत नाजिल फरमाई और सब जानदारों को सांस आई।
दूसरी साइड बिल्कुल खाली है।
अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा किया जाए कम है। यकीन करें पूरा वन वीक होने वाला है, मैंने अपने घर की एक सिंगल विंडो भी ओपन नहीं की है, क्योंकि जैसे ही मैं विंडो खोलने की कोशिश करती थी ना और बाहर से इतना हब्स और घुटन घर के अंदर आता था, एसी चलने की वजह से सारी विंडोज़ हर वक्त बंद रहती थी। आज ये मौसम हुआ है तो मैंने अपने पूरे घर की विंडोज़ खोली हैं, ऊपर वाले पोर्शन की भी, नीचे वाले पोर्शन की भी, सारी विंडोज़ मैंने खोली हैं, सारे घर के मैंने एग्जॉस्ट्स ऑन किए हैं। आखिर बंदा कब तक एसी में बैठ सकता है? मेरा तो यकीन करें दम घुटने वाला हो जाता है। जो नेचुरल वेदर होता है ना उसका नेमुल बदल कुछ भी नहीं है। अच्छे मौसम में कितना ज़्यादा दिल करता है ना घर के बने हुए पकौड़े खाने का। जो घर के बने हुए पकौड़ों की बात होती है ना वो बाहर के पकौड़ों की होती ही नहीं है। लेकिन मैंने आज साफ हाथ खड़े कर दिए थे कि मेरे अंदर हिम्मत नहीं है और ना ही मैंने बनाने हैं और ना ही मैंने बनाए। ज़रूरी नहीं होता कि जब भी अब बादल आ जाएँ, बारिश हो तो बस घर की औरत खड़ी हो जाए चूल्हे के ऊपर और पकौड़े बनाने खड़ी हो जाए। घर की औरत को भी मौसम इंजॉय करने का उतना ही हक है जितने बाकी <laughs> लोगों को होता है। आज गर्मी दिन में बहुत ज़्यादा थी और मैंने ना बस मसूर की दाल बना ली थी जो दिन ही दिन में हमने खा ली थी और वो ख़त्म हो गई थी। अभी रात का टाइम था तो मैंने सोचा कि देसी घी के पराठे बना लेती हूँ और साथ में जिसने फ्राई एग खाना होगा तो फ्राई एग ले लेगा और जिसने ऑमलेट लेना होगा उसको मैं ऑमलेट बना दूँगी। यहाँ पर अक्सा और समिया के लिए भी पराठे मैं ही बना रही हूँ। तो असल में वो तो कह रही थी कि बाजी हम अपने ख़ुद बना लेंगे, लेकिन मैंने कहा कि मैं खड़ी हुई तो हूँ, तुम लोगों के भी मैं ही बना दूँगी। अच्छा, यहाँ पर ना आज अपने व्लॉग में मैं एक बड़ा ज़रूरी टॉपिक डिस्कस करना चाह रही हूँ। तीन से चार ख़वातीन के मुझे मैसेजेस भी आए थे कि इस बारे में ज़रूर बात करें कि जब हमारे मेके से कोई आता है ना तो हमारे हस्बैंड्स के मुंह बन जाते हैं। अच्छा, ये एक बड़ा ही सेंसिटिव इशू है और बहुत इम्पॉर्टेंट भी है। अक्सर इस तरह की चीज़ें मेरे भी नॉलेज में आई हैं और बड़ा अच्छा किया जिन्होंने भी मुझे इस पर बात करने के लिए कहा। हो सकता है कुछ ख़वातीन वाकई में इन सवालों के जवाब तलाश करना चाह रही हूँ तो मेरी बातों से उनकी शायद थोड़ी बहुत हेल्प हो जाए। देखें, इस टॉपिक को ना हम पहले तो दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। पहला पार्ट ये कि वो लड़कियाँ जिनकी अभी नई नई शादी हुई है, ठीक है, अगर उनको ये मसला हो रहा है कि उनकी अभी नई नई शादी हुई है और उनके हस्बैंड्स उनके साथ इस तरह से बिहेव कर रहे हैं कि अगर उनके मेके से कोई आ जाए तो उनका मुंह बन जाता है या वो नागवारी का इजहार करते हैं या वो खुश नहीं होते हैं, तो देखें कि अभी आप ना इन बातों के ऊपर अपने हस्बैंड से लड़ाई झगड़ा ना करें, क्योंकि जो शादी का शादी के बाद का पीरियड होता है ना वो तो सारा अंडरस्टैंडिंग का पीरियड ही होता है। और अगर मैं अपने एक्सपीरियंस से बताऊं आपको तो मैं बिल्कुल कोई एग्जैजरेट नहीं कर रही, कम अज़ कम कम अज़ कम तीन चार साल लग जाते हैं एक दूसरे को समझने में, एक दूसरे की बात को समझने में लग जाते हैं तीन चार साल। तो हालांकि मेरे हस्बैंड तो देखें मेरे कज़न थे, ठीक है, हम एक दूसरे के घर आते जाते थे, बहुत ज़्यादा आना जाना था, लेकिन इसके बावजूद भी एज़ अ हस्बैंड मुझे उनको समझने में काफ़ी टाइम लगा और इसी तरह एज़ अ वाइफ उनको मुझे समझने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा। तो जो शादी के बाद का पीरियड होता है ना, अगर उसमें आपके हस्बैंड ऐसे करें तो प्लीज़ उसमें तो बिल्कुल भी आप लड़ाई झगड़ा ना करें। अगर वो नागवारी का इजहार करते हैं तो आप अपने घर वालों को ज़रा मना कर दें कि जी कम कम आया करें, और ऑलरेडी अगर आपके घर वाले कम कम आ रहे हैं तो उन्हें बोलें कि और भी कम आया करें या ना ही आया करें, क्योंकि मेरे हस्बैंड इस बात से ज़रा बुरा फील करते हैं। क्योंकि वो जो पीरियड होता है ना उसमें अभी आपने एक दूसरे को समझना है, चाहे आपकी लव मैरिज है चाहे अरेंज मैरिज है, ठीक है, दोनों मैरिजेस में एक दूसरे को समझना बहुत ज़रूरी होता है, वो अंडरस्टैंडिंग पीरियड होता है। शादी के पहले तीन साल तक तो अपने हस्बैंड से किसी बात पर भी झगड़ा ना करें, ना अपने ससुराल वालों को लेकर झगड़ा करें, ना ख़र्चे के लिए झगड़ा करें, ना आपके मेके वालों के आने पे अगर आपके हस्बैंड नागवारी का इजहार करते हैं ना इस चीज़ पर झगड़ा करें, गर्ज़ के किसी चीज़ पर झगड़ा ना करें तीन साल तक, ठीक है। तीन साल के बाद फिर देखें कि हालात किस तरफ जाते हैं, आपके हस्बैंड का क्या रवैया आपके साथ होता है। अच्छा, दूसरा जो है, दूसरा पार्ट ये कि अब हम बात कर लेते हैं उन ख़वातीन के बारे में जिनकी शादियों को पाँच छः साल का अरसा हो चुका है और डे वन से लेके अब तक उनके हस्बैंड जो है उनके मेके वालों के आने पर नागवारी का इजहार करते हैं। तो आप इसको इस तरह से डील कर सकती हैं कि बैठ कर अपने हस्बैंड से बात करें। देखें, लड़ाई झगड़ा किसी भी चीज़ का हल नहीं होता और मर्द की पता नहीं क्यों फितरत है, ख़ास तौर पर शौहर की ये फितरत है कि जब भी औरत थोड़ा सा हाइपर होकर या ऊपर आकर बात करने की कोशिश करेगी ना, तो शौहर फ़ौरन औरत को दबाने की कोशिश करेगा। ये मर्द की फितरत में है, ठीक है। तो आपने ना जब भी अपने हस्बैंड से बात करनी है ना, बहुत ज़्यादा आराम से, प्यार से, विदाउट एनी लड़ाई झगड़ा आपने बात करनी है। और हमेशा कोशिश किया करें कि अपने हस्बैंड को किसी भी काम के लिए, किसी भी चीज़ के लिए कन्विंस करने की कोशिश किया करें और ज़्यादा दबाव ना दिया करें, क्योंकि जैसे ही शौहर के ऊपर थोड़ा सा भी दबाव, अपनी बात मनवाने के लिए दबाव डालने की कोशिश करो ना, वहाँ तो शौहर की टांग ऐसी कोई अड़ जाती है ना, फिर उसको कोई निकाल ही नहीं सकता। सुई फंस जाती है, टांग नहीं अड़ जाती, सुई फंस जाती है कि फिर वहाँ से आप उन्हें हटा नहीं सकते। देखें, वक्त के साथ साथ ना मियाँ और बीवी एक दूसरे को अंडरस्टैंड करना शुरू करते हैं। बहुत सारी चीज़ें मेरे और मेरे हस्बैंड के दरमियान ऐसी थीं जो हम नहीं शुरू में एक दूसरे की अंडरस्टैंड कर पाते थे, फिर हम छोड़ देते थे। लड़ाइयाँ भी बहुत हुई हमारे दरमियान, झगड़ते भी हम बहुत थे, इवन अब तक झगड़ते हैं क्योंकि हम कज़न्स भी हैं, तो हम अब तक हमारे दरमियान में बहस हो जाती है, लेकिन फिर ये होता है कि उस बहस को हम कोशिश करते हैं कि जल्द अज़ जल्द ख़त्म कर दें। और पहले भी जब भी मेरे और उनके दरमियान में कोई भी झगड़ा होता था, कोई भी बात होती थी ना, तो पहले कभी उनकी फ़ैमिली में से हमारे दरमियान में आता था, ना ही मेरी फ़ैमिली में से हम दोनों के दरमियान में कोई आता था। हम दोनों खुद ही लड़ते थे, खुद ही अपनी लड़ाइयों को हम सॉर्ट आउट करते थे। इवन अब तक हम दोनों झगड़ते हैं, लड़ते हैं, ना तो मेरी फैमिली में से कोई दरमियान में आता है, ना ही उनकी फैमिली में से कोई दरमियान में आता है। तो ये बड़ी अच्छी बात है। एक तो मियाँ बीवी जब भी किसी प्रॉब्लम में हो, दोनों बैठकर उस प्रॉब्लम को सॉल्व करें, कभी किसी को अपने मसलों के दरमियान में या अपने दरमियान में ना आने दें। Let's come to the point. अगर फिर भी शादी को पाँच छः साल हो गए हैं या चलें सपोज़ इससे ज़्यादा हो गए हैं, फिर भी आपके हस्बैंड आपके मैके वा, मैके वालों के आने के ऊपर मुंह बनाते हैं या किसी नागवारी का इजहार करते हैं, तो देखें आप अपने मैके वालों को मना कर दें। आप क्यों उनको बार बार बुलाकर उनकी बेइज्जती करवाते हैं और सबसे पहले आप खुद अपनी बेइज्जती करवाती हैं, ठीक है। जब आपको पता है कि आपके हस्बैंड को पसंद ही नहीं है तो आप साफ़ तौर पर अपने मैके वालों को मना कर दें, क्योंकि देखें जिस आ, मैंने वही बात की ना कि जो चीज़ हस्बैंड के दिमाग में फंस गई है ना और आपके आप उनसे डिस्कस भी कर रही हैं इस बात को, बड़े प्यार से समझा भी रही हैं, सब कुछ कर रही हैं, लेकिन इसके बावजूद उनके दिमाग से वो चीज़ निकल ही नहीं रही है, तो फिर आप छोड़ दें उनको, उनके हाल पे छोड़ दें और अपने घर वालों को मना कर दें कि वो आपके घर ना आया करें। क्योंकि देखें अगर आप इस बात पर अपने हस्बैंड से झगड़ेंगी ना तो आप नुकसान आपका ही होगा, आप अपना घर तोड़ेंगी, आपके शौहर ने तो समझना नहीं है।
कुछ शौहर होते हैं काफ़ी अंडरस्टैंडिंग होते हैं, वो बीवी की बातों को समझ जाते हैं, लेकिन कुछ इतने अक्खड़ और अड़ियल होते हैं जो बिल्कुल भी बीवी को या बीवी की बातों को अंडरस्टैंड नहीं करते। तो ऐसे मर्दों से डील इस तरह से करना होता है कि आप छोड़ दें, अपने ही घर वालों को मना कर दें कि आप लोग मेरे घर ना आया करें क्योंकि मेरे हस्बैंड को बुरा लगता है। देखें इस तरह भी तो अच्छा नहीं ना लगता कि अगर आपके वालिद आ रहे हैं, आपकी वालदा, आपकी बहन भाई आ रहे हैं और आपके शौहर का मुँह बना हुआ, तो इसमें तो आपके अपने मैके वालों की बेइज्जती है ना। तो प्लीज़ आप उनको मना कर दें, लेकिन इस बात को लेकर अपने हस्बैंड से झगड़ा ना करें। अगर आपके हस्बैंड आपके लिए ठीक हैं, आपकी ज़रूरियात का ख्याल रखते हैं, आपसे प्यार करते हैं, आपके बच्चों के साथ भी ठीक हैं, तो फिर इस बात को लेकर अपने हस्बैंड से बिल्कुल भी झगड़ा मत करें, क्योंकि अगर आप अपने हस्बैंड के घर से निकल गई तो वो आप कहाँ जाएंगी? अल्टीमेटली आपने जाना तो अपने वालिदैन के घर ही है ना। फिर वालिदैन के घर भाई होते हैं, भाभियाँ होती हैं, वो ख़ुद वहाँ पर अलग झगड़े स्टार्ट हो जाएंगे। अगर इतनी सी बात पर आप अपना घर छोड़कर अपने वालिदैन के घर चली भी जाती हैं तो सबसे पहले मुझे ये बताएं कि वहाँ आपके और आपके बच्चों के ख़र्चे कौन उठाएगा। वालिदैन ने सारी ज़िंदगी तो ज़िंदा नहीं ना रहना होता। अल्लाह पाक सबके वालिदैन को लंबी उम्र दे, लेकिन किसी न किसी दिन सबके वालिदैन ने जाना होता है। तो बाद में रह जाते हैं भाई। अब आप भाई भाभी के आसरों पर रहेंगे, कितना बुरा लगेगा। तो उससे कहीं ज़्यादा बेहतर नहीं है कि अपने शौहर के साथ ही अपने घर में रहें। चलें थोड़ी सी उनकी डांट सुन लें, थोड़ी सी उनकी नागवारी बर्दाश्त कर लें, वो नागवारी उस नागवारी से बहुत बेहतर है। थोड़ा सा अंडरस्टैंड करें और इस बात को लेकर अपने हस्बैंड से बिल्कुल भी झगड़ा ना करें। मुझे पता है बीइंग अ वाइफ, मैं भी अगर सोचूं अगर मेरे हस्बैंड इस तरह से मुंह बनाएं तो मुझे भी बहुत बुरा लगेगा, लेकिन औरत के पास ना कभी भी चॉइस नहीं होती, चाहे वो मैं हूँ चाहे वो आप हों, औरत के पास चॉइस नहीं होती। हमेशा कुर्बानी का जो दर्स है ना वो औरत को ही दिया जाता है और औरत को कुर्बानी देनी पड़ती भी है, समटाइम्स अपने घर की खातिर, सम समटाइम्स अपनी खातिर और समटाइम्स बच्चों की खातिर। तो ये छोटी छोटी बातों पर अपना घर मत ख़राब करें, अपना घर मत तोड़ें, क्योंकि अगर आप हर वक्त अपने हस्बैंड से यही बात करती रहेंगी या अपने दिल में इस बात को रख कर आप हस्बैंड से उखड़ी उखड़ी रहेंगी, नाराज़ रहेंगी, ठीक तरह से उनसे बात नहीं करेंगी, तो फिर हस्बैंड आपसे दूर होते जाएंगे। देखिए मर्द को औरत से दूर होने में ना मिनट नहीं लगता, मर्द के पास हमेशा बहुत चॉइसेस होती हैं। तो हर बीवी ने ना अपने शौहर को ख़ुद कंट्रोल करके रखना होता है और हर बीवी को ये बहुत अच्छी तरह से पता होता है कि वो अपने शौहर को किस तरह से कंट्रोल करके रख सकती है, और बीवी हमेशा शौहर को प्यार से कंट्रोल करके रख सकती है। तो ये छोटी छोटी बातों पर अपने हस्बैंड से बिल्कुल भी झगड़ा ना करें, ये कोई ऐसी बड़ी बातें नहीं हैं। हाँ, आपने अपने घर वालों से मिलना है, आप अपने मैके जाएं, वहाँ छुट्टियाँ गुजारें, पाँच छः दिन, दो तीन दिन, जितने भी आपके आपके हस्बैंड आपको अलाउ करते हैं आप जाएं, अपने वालिदैन का अपने वालिदैन की खिदमत करें, अपने बहन भाइयों से मिलें। तो बस ये था मेरा आज का व्लॉग और इतने सेंसिटिव और इतने लेंथी टॉपिक को मैंने दस मिनट में कवर करने की पूरी कोशिश की है। अगर थोड़ी सी भी मेरी ये कोशिश अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। इंस्टाग्राम का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रही हूँ, आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।